तो सबसे पहले मैंने श्याओगा ले लिया है उसको अची तरवाश करके चोटे-चोटे स्पीस में मैंने कट कर ले उसको सब्जी बनाने के लिए मुंपली लेंगे उसको अच्छे से भूल लेंगे साइजन की सबजी खाने के लिए बहुत अच्छी होती है उसमें बहुत जधा क्यासरें प्रोटीन बहुत अपर सबसे पहले है उसको अची तरह बून लेना है उसके बाद हम कडायी रखेंगे कडायी रखेंगे हमें तो त्क गैसान कर देंगे उसमें दो-तीन चमिस आलेंग अच्छी सफे 오्लीकिता च्राइब करेंगे जोह भेघतेिया अबलाधि स्रोण चाराजीब कीविंबम तब नाच्छी चर्ण करें तो हुंप एक गृशा उछेघ्या हो इससे और अच्छी यह मीच सब्सक्राइब का आए अगर हम फ्राइट करते हैं तो इसमें टेस्ट बढ़ी आता और इसको पकने के लिए भी टाइम नहीं लगता है तो अब दो मिनटी लिए दखकन डग देंगे अब हैम इसका मसाला तहर करेंगे वह यह अमे बिल्कुल बना है मूंफळी का मसाला बना रही है कि इसमें मूफळी यह हम जीर आएड करेंगे लश्षा एट में लश्षा लसुन की को यह थे इसके बाद हम वहल्थी पाउड़ा डालेंगे एक यह लाजमी पाउड़र यायए करेंगे की इसके बात हम मिक्सितने इसको बारेक तरफ पीस लेंगे और देखा मों डखकन-टत अभी अभी मिस्में मसाल आड़ करेंगे गयाइस में दीमिक है अभी हम फूल कर देंगे तोड़ा सा मसला रखरने के बाद उसको अच्छे से मिक्स करना है तुछ सारा मसला मैंने अड़् कर दिया है बस इसी मसले के इसपजी बना रही हो मैंने दूसरा कुछ भियादनी किया अभी मसर होने के बार उसमें हम सवाद अनुसार नमक आद करेंगे और अभी हम अच्छी से इसको गुमाएंगे दो मिनुट के लिए अब यहां पाणे आड़ करेंगे पाणी थोड़ा ज्यादा टालना है कि सब्जी पकने के लिए मैं पाणी चाहिए हैं मैं पतली सब्जी बना रही हूँ यह सेजेन की सब्जी घाने में बहुत बढ़ा होती है और सेथ के लिए बहुत अच्छी होती है इसको आप सुकी भी बना सकते हो मैंने पतली बनाई सब्जी हमारी बहुत बढ़ा बनके तयार है अब यहां थोना धन्याड करेंगे अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करो और कमेंट करके जरूर बताना कि सब्जी कैसे बनी और आप भी बनाके जरूर देखना और वीड